नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो haryana police है उसकी कट ऑफ आखिर कितनी रही है। आप सभी ने अपना जो रिजल्ट है वो देख लिया होगा, ठीक है। लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत तो यहाँ पर आई है कि कैंडिडेट्स को ये नहीं पता कि कट ऑफ आखिर कितनी गई है। ओके, तो उसी के बारे में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले आप लोगों को समझना होगा कि यहाँ पर एक जो नॉर्मलाइजेशन हुआ है वो बहुत ही बड़ा फैक्टर साबित हुआ है, ठीक है। यहाँ पर हमें पता है कि तीन डेट थी एग्जाम्स की, एक थी इकतीस अक्टूबर, दूसरी थी एक नवंबर और दूसरी थी दो नवंबर। हर एक दिन दो शिफ्ट थी, एक तो मॉर्निंग वाली, एक इवनिंग वाली। यहाँ पर भी मॉर्निंग और इवनिंग और यहाँ पर भी मॉर्निंग और इवनिंग थी। अब हर दिन यानी कि एक शिफ्ट में कितने पेपर थे आप लोगों को पता है, चार सेट थे, ठीक है। तो यहाँ पर कितने हो गए देखो, दो, दो और दो, छः तो यहाँ पर हो गई। और छः शिफ्ट में कितने पेपर थे, हर एक शिफ्ट में चार सेट थे। तो यहाँ पर टोटल हमारे पास कितने आ गए हैं, चौबीस पेपर यहाँ पर आ गए। आप लोगों सभी को पता है ये बात तो। अब जो नॉर्मलाइजेशन यहाँ पर हुआ है वो शिफ्ट वाइज ना होकर यहाँ पर सेट वाइज हुआ है। यानी कि फॉर एग्जांपल अगर आप मानना चाहें कि मान लो इकतीस अक्टूबर को मॉर्निंग की ही बात कर रहा हूँ मैं, एक सेट वाले बंदे के यहाँ पर आए हैं फिफ्टी सिक्स और दूसरे सेट वाले के आए हैं मान लो फिफ्टी थ्री, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसी संभावना काफ़ी है, कई कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनका फिफ्टी सिक्स वाले का नहीं हुआ है और फिफ्टी थ्री वाले का हो गया है, ठीक है। तो ये कैसे हुआ है, ये नॉर्मलाइजेशन की वजह से ही हुआ है। अगर हम नॉर्मलाइजेशन को समझना चाहें तो यहाँ पर वो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड बन रहा है, ठीक है। तो वहाँ पर हम इतना कुछ नहीं पता लगा पा रहे हैं कि किस हिसाब से यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन हुआ है। बाकी यहाँ पर काफ़ी कैंडिडेट्स के ऐसा भी हुआ है, सेम शिफ्ट, सेम शिफ्ट में, यानी कि सेट अलग-अलग थे लेकिन शिफ्ट सेम थी, तब भी उनका अलग-अलग डिफरेंस आया है, कम वाले का हो गया है, ज़्यादा वाले का नहीं हुआ है। बाकी अभी तक जो कमेंट्स आए हैं उनके हिसाब से मैं बता देता हूँ कि कौन सी शिफ्ट में कहाँ तक मिनिमम कट ऑफ गई है, ठीक है। ये सिर्फ आप लोगों के ही बताए हुए हैं, इसको एग्जैक्ट आप लोगों को नहीं मानना है। अगर हम सबसे पहले बात करें जनरल कैटेगरी की, इकतीस अक्टूबर की बात करें तो मॉर्निंग शिफ्ट में अभी तक जो आया है पचास क्वेश्चन वाले ने बोला है कि मेरा यहाँ पर पीएसटी के लिए कॉल आ गया है। दूसरा इवनिंग की बात करें तो इवनिंग में तिरेपन यानी कि तिरपन क्वेश्चन वाले ने कहा है कि मेरा यहाँ पर पीएसटी के लिए नाम आ गया है, ठीक है। उसके बाद जनरल की ही बात करेंगे एक नवंबर की, तो एक नवंबर को सत्तावन क्वेश्चन वाले ने बोला है कि उसका जो कॉल है वो आ गया है। इवनिंग में बात करें तो पचपन क्वेश्चन वाले ने कहा है कि कॉल आ गया है। ऐसे ही हम अगर बात करें दो नवंबर की, तो दो नवंबर को मॉर्निंग में पचपन वाला और इवनिंग में छप्पन वाले का नाम आया है, ठीक है। ये तो बात हो गई जनरल की। अब इससे अगर कम में किसी का हुआ है तो आप लोगों को कमेंट करके बताना है कि उसका इससे भी कम में यहाँ पर कॉल आया है, ठीक है। अब दूसरी बात करते हैं ई डब्ल्यू एस की।
ई डब्ल्यू एस यहाँ पर बहुत ही बड़ा गेम चेंजर रहा है। क्या रहा है? क्योंकि इसकी जो कट ऑफ है ना वो जनरल से काफ़ी ज़्यादा गई है, कहीं कहीं तो 10-11 नंबर का डिफरेंस भी यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब ई डब्ल्यू एस की अगर बात करें तो इकतीस तारीख को, इकतीस अक्टूबर को जो मॉर्निंग शिफ्ट में रहा है वो रहा है तिरपन नंबर पे। तिरपन वाले ने बोला है कि मेरा यहाँ पर पीएसटी के लिए नाम आया है। इवनिंग की बात करें तो इवनिंग में 59 यानी कि उनसठ नंबर वाले ने बोला है कि उसका नाम आ गया है। एक नवंबर की बात करें तो 59, उनसठ नंबर वाले ने मॉर्निंग के लिए बोला है कि उसका पीएसटी हुआ है। इसके बाद 61 वाले ने, इवनिंग की बात करें तो 61 वाले ने बोला है कि यहाँ पर उसका कॉल लेटर यानी कि पीएसटी के लिए नाम आया है। अब दो नवंबर, दो नवंबर की बात करें तो उनसठ वाले ने, देखो उनसठ नंबर यानी कि 60 के बिल्कुल पास में है, और यहाँ पर इवनिंग की बात करें तो इकसठ नंबर वाले का। अब यहाँ पर बार बार मैं नंबर बोल रहा हूँ, इसको आप कंफ्यूज नहीं होना, ये क्वेश्चन ही है, ठीक है। क्वेश्चन की यहाँ पर बात हो रही है। ई डब्ल्यू एस की बात हो गई। उसके बाद आता है B C B. B C B, B C B की बात करें तो इकतीस वाले में हुआ है चौवन क्वेश्चन वाले का यहाँ पर आ गया है नाम, और इवनिंग शिफ्ट में आया है उनसठ नंबर वाले का, ठीक है। अगर एक तारीख की बात करें तो यहाँ पर आया है अट्ठावन क्वेश्चन वाले ने बोला है कि उसका नाम है, और इवनिंग वाले ने बोला है साठ पे, ठीक है। दो नवंबर की बात करें तो यहाँ पर दो नवंबर में हुआ है सत्तावन वाले ने बोला है, और यहाँ पर बोला है इकसठ नंबर वाले ने। बीसीबी हो गया। उसके बाद बात करते हैं बीसीए की, ठीक है। बीसीए में उनचास क्वेश्चन वाले का यहाँ पर बोला गया है कि उसका कॉल इसमें नाम आ गया है पीएसटी के लिए, और इवनिंग शिफ्ट में इक्यावन क्वेश्चन वाले ने कहा है कि उसका नाम है, ठीक है। एक तारीख की बात करें तो एक तारीख को यहाँ पर हुआ है 47 पे, ठीक है। अब भाई 47 पे हुआ है या नहीं हुआ है, वो झूठ बोल रहा है पता नहीं है। बाकी 47 वाले ने भी बोला है कि उसका कॉल आ गया है, और इवनिंग की बात करें तो 50 क्वेश्चन वाले का यहाँ पर नाम है, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं दो नव दो नवंबर की। दो नवंबर को तिरपन क्वेश्चन वाले का यहाँ पर नाम है, और इवनिंग की बात करें तो बावन पर बीसी हो गया। उसके बाद बात करते हैं एससी। एससी कैटेगरी में क्या हुआ है कि 45 क्वेश्चन जिसके सही हैं उसका यहाँ पर नाम आ गया है। इवनिंग की बात करें तो सैंतालीस क्वेश्चन वाले का यहाँ पर नाम आया है, ठीक है। और एक तारीख की हम बात करें तो इक्यावन क्वेश्चन वाले का नाम है, और इवनिंग की बात करें तो तिरपन क्वेश्चन वाले का यहाँ पर नाम है। दो तारीख की बात करें तो यहाँ पर पचास क्वेश्चन पे उसका नाम आया हुआ है, और इवनिंग की बात करें तो फिफ्टी सिक्स, छप्पन नंबर, सॉरी छप्पन क्वेश्चन पे उसका नाम आया हुआ है। उसके बाद हम बात करते हैं एक्स सर्विसमैन की, ठीक है। एक्स सर्विसमैन की अगर हम बात करें तो इकतालीस क्वेश्चन पे उसका नाम है, और इवनिंग की बात करें तो 43 क्वेश्चन पे भी उसका नाम आया हुआ है। एक नवंबर की बात करते हैं तो 48 क्वेश्चन पे उसका नाम आया हुआ है और इवनिंग में 50 क्वेश्चन पे उसका नाम है। दो नवंबर की बात करें तो सैंतालीस क्वेश्चन पे नाम है और बावन क्वेश्चन पे इवनिंग वाले का यहाँ पर नाम हुआ, आया हुआ है। ठीक है, अब यहाँ पर काफ़ी चीज़ें यहाँ पर मैटर कर रही हैं। एक तो जब भी पहले एक्सपेक्टेड लगाया गया था कट ऑफ, तो काफ़ी जो यूट्यूबर थे यानी कि टीचर्स थे वो बोल रहे थे कि 45 प्लस में भी आप लोगों का जो सिलेक्शन है वो हो सकता है। ठीक है, मैंने भी बोला था कि 45 प्लस वाले का शायद हो जाएगा, संभावना है, है ना। लेकिन सभी का जो एक्सपेक्टेशन था वो यहाँ पर गलत साबित हुआ है। यहाँ पर डिफरेंस आप लोगों को कितना देखने को मिला है, देखो एक बंदे ने तो यहाँ तक बोला है कि उसके 65 क्वेश्चन सही थे और उसका वहाँ पर नाम नहीं आया है। ठीक है, यानी कि देखो बीस नंबर सॉरी बीस क्वेश्चन का यहाँ पर डिफरेंस हो गया है और तब भी उसका नाम नहीं है, यानी कि जो एक्सपेक्टेशन लगाई गई थी वो बिल्कुल ही यहाँ पर गलत साबित हुई है। ठीक है, अब यहाँ पर काफ़ी फैक्टर्स हैं। एक तो नॉर्मलाइजेशन, जो कि किसी को समझ में नहीं आया है कि कैसे यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन किया गया है, और दूसरा यहाँ पर जो सीटर गैंग है वो भी यहाँ पर काफ़ी एक्टिव रही होगी, ये भी काफ़ी संभावना यहाँ पर बनती है। ठीक है, तो दोनों ही फैक्टर यहाँ पर थे जिसकी वजह से जो कट ऑफ है वो बहुत ही ज़्यादा हाई गई है, क्योंकि जो पेपर का लेवल था उसके हिसाब से जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे वो कम थी, लेकिन यहाँ पर बहुत ही हाई यहाँ पर रही है। ठीक है, तो भाई उन कैंडिडेट्स का, जिन कैंडिडेट्स का यहाँ पर सिलेक्शन नहीं हुआ है उनके लिए एक हिदायत है कि भाई जो HSSC है ना उसकी आप लोगों को तैयारी नहीं करनी चाहिए। मैं ये क्यों बोल रहा हूँ, इसको ध्यान से सुनना, क्योंकि अगर सिर्फ HSSC के ऊपर डिपेंड रहोगे तो HSSC आप लोगों को बर्बाद कर देगी। ठीक है, HSSC का ना कोई पैटर्न है करने का, हर बार कुछ ना कुछ नया रहता है इन लोगों का। अगर स्पेशल फोकस आप लोगों को, आप लोगों ने सिर्फ HSSC के ऊपर कर रखा है तो ये सिर्फ लक के ऊपर है। अगर आपका लक अच्छा है तो आप लोग HSSC कर पाओगे, अगर लक अच्छा नहीं है तो HSSC नहीं कर पा, नहीं कर सकते। तो इसके लिए आप लोगों को क्या करना है, कोई भी जो सेंट्रल लेवल की जो भर्ती है, ठीक है, उसकी आप लोगों को तैयारी करनी है। या या तो आप SSC की तैयारी कर लो या बैंकिंग की, रेलवे की, इन सभी की आप लोगों को तैयारी यहाँ पर कर लेनी चाहिए। क्यों? क्योंकि देखो इन सभी का जो पैटर्न है वो फिक्स रहता है बिल्कुल। आप लोग अगर एग्ज़ाम देते हैं तो आप लोगों को कम से कम ये तो पता है कि एग्ज़ाम में क्या आएगा, है ना। तो वहाँ पर लक तो है, लेकिन साथ में आपको आपकी जो काबिलियत है वो आप वहाँ पर दिखा सकते हैं। इसके अलावा जो HSSC है उसके आप लोगों को फॉर्म तो फिल करने हैं, फॉर्म आप लोगों को फिल कर लेने हैं। आप लोगों को सिर्फ हरियाणा जीके के ऊपर थोड़ा सा ध्यान दे लेना है कि जीके हम साथ में रखें, बाकी जितने भी यहाँ पर हैं जीके हो गया, ठीक है, मैथ हो गया, रीजनिंग हो गया, वे सभी हम वहाँ पर भी पढ़ पा रहे हैं। तो आपको क्या करना है, सिर्फ एग्ज़ाम देने हैं HSSC के। HSSC के ऊपर पूरा डिपेंड आप लोगों को नहीं रहना है, आप लोगों को दूसरे एग्ज़ाम्स की तैयारी यहाँ पर कर लेनी चाहिए मेरे हिसाब से। अगर आप लोगों को, को अच्छा लगे तो आप लोग इस बात को अमल कर सकते हैं, अगर नहीं लगे तो आप लोग HSSC कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि HSSC का अभी तक कोई भी पैटर्न फिक्स नहीं है, हर बार उनका कुछ ना कुछ नया रहता है, किसी को नहीं पता इनका पैटर्न क्या रहेगा, क्या पूछ लिया जाएगा, ठीक है। तो सिर्फ इसके ऊपर फोकस करोगे तो ऐसा ही रहेगा। अब बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने एक एक साल से पूरा फोकस इसके ऊपर किया गया था और उन कैंडिडेट्स का अब भी नहीं हुआ है। तो पूरी मेहनत करने के बावजूद अगर आप लोगों को रिजल्ट नहीं मिलता है तो अब उसके बारे में क्या बोला जा सकता है, ठीक है। तो आप लोग समझदार हैं, समझ पा रहे होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। आप लोगों को HSSC तो देना है, लेकिन उसके ऊपर पूरा डिपेंड इसी के ऊपर नहीं रहना है, आप लोगों को दूसरे एग्जाम्स की यहाँ पर तैयारी कर लेनी चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो, अब अच्छी तो क्या लगेगी, काफ़ी लोगों को बहुत बुरा लग रहा है कि सर आपने बोला था 45 में भी हो जाएगा, 50 में हो जाएगा, नहीं हुआ। तो भाई देखो, एग्जैक्ट किसी को कुछ भी नहीं पता है, ठीक है। अब जैसे ये भी बताया है तो ये भी आप लोगों के द्वारा बताया गया ही है, ठीक है। हमने खुद से तो नहीं बनाया है, आप लोगों ने जो कमेंट्स करके बताया है उसी के हिसाब से हमने ये ट्राई किया है। अब यहाँ पर भी डिफरेंस हो सकता है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बिल्कुल एग्जैक्ट है, डिफरेंस मिलेगा, काफ़ी मिलेगा, ठीक है। लेकिन अभी तक जो आए हैं उसी के हिसाब से मैंने ये बताया है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।